Hello everyone, welcome back to my channel. आप लोग कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज लेके आई हूँ एक नया केक का डिज़ाइन जिसका नाम है topforwardcake और ये चॉकलेट फ्लेवर में है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरा टॉप सेलिंग केक है chocolatecake. ये एक anniversary का केक है और कस्टमर ने मुझे स्पेशली बोला कि रेड कलर का रोज़ ना लगाने के लिए। तो मुझे लगता है कि रेड कलर का anniversary cake देखते देखते शायद बोर हो चुके होंगे लोग, तो इसीलिए मेरे पास जितना भी anniversary का आजकल केक का ऑर्डर आ रहा है, वो लोग मुझे बोल रहे हैं कि रेड कलर का फ्लावर मत डालिए, रेड कलर का कलर मत कीजिए, मतलब कुछ दूसरा कलर उन लोगों को चाहिए। तो मैंने वैसा ही बनाया है। और पर्सनली मुझे भी लगता है कि रेड कलर का anniversary cake बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुका है। रेड कलर का फ्लावर, रेड कलर का वही मतलब ज़्यादा कॉमन हो चुका है। जब मुझे ये केक का ऑर्डर आया तो कस्टमर ने मुझे बोला कि मुझे आ, वो वाला केक चाहिए जो उल्टा होता है ना। मैंने बोला चैंडलियर केक, तो बोला नहीं आ, मतलब आ, मैंने बोला एंटी ग्रेविटी, कौन सा वाला केक उल्टा होता है? तो मैंने बोला कि मुझे आप फ़ोटो भेजो, अगर आपके पास कोई भी फ़ोटो है तो मुझे फ़ोटो सेंड करो। उन्होंने बोला ठीक है, मैं व्हाट्सएप में फ़ोटो सेंड कर रही हूँ। तो उसी बीच मैंने इंस्टाग्राम में जाके सर्च किया तो मुझे लगा शायद कोई दूसरा ट्रेंड आ गया होगा, मुझे पता नहीं है उल्टा वाला केक। तो तो मैंने सर्च किया। सर्च करने के बाद मैंने डाउट किया था कि topforwardcake हो सकता है शायद, लेकिन जब उन्होंने मुझे फ़ोटो भेजा व्हाट्सएप में तब मैं कंफर्म हो गई कि topforwardcake है। तो एक्चुअली कस्टमर लोगों को उतना नाम पता नहीं होता है, वो लोग जो भी आ, मतलब इंस्टाग्राम में या फिर कहीं पे भी फ़ोटो देखते हैं तो वही उन लोगों को ज़्यादा याद रहता है, नाम तो उतना पता नहीं होता है उन लोगों को। तो उन्होंने मुझे बोला कि केक बहुत सुंदर बना के दीजिएगा और केक का कलर आप येलो मतलब कॉम्बिनेशन में कीजिएगा। तो मैंने येलो कॉम्बिनेशन में ही ये केक बनाया है और केक देख के कस्टमर को इतना पसंद आया, देख के ही पसंद आ गया इतना। और टेस्ट करने के बाद तो एकदम मतलब क्या बोलूँ, उन्होंने मुझे रिव्यू भी भेजा है। वीडियो का लास्ट में मैं रिव्यू भी डाल दूँगी। तो यहाँ पे बात करते करते मेरा केक ऑलमोस्ट असेंबल हो चुका है। अभी मैं सोकिंग कर रही हूँ। chocolatecake मेरा इतना क्यों चलता है? क्योंकि मैं जो लेयर के अंदर चॉकलेट भर भर के मैं डालती हूँ, उसमें मैं कुछ भी कंजूसी नहीं करती हूँ। क्योंकि देखिए, जब कस्टमर हमें पेमेंट दे रहा है तो शायद कुछ एक्सपेक्टेशन से वो लोग हमें ऑर्डर देते हैं, पेमेंट करते हैं, राइट? तो उस पैसे का वैल्यू तो उनको एटलीस्ट लगना चाहिए कि नहीं, ये एकदम पैसा वसूल हो गया। और एक बात मेरा मानना है कि जैसे कि मैं भी यही करती हूँ, हम लोग अच्छा चीज़ ज़्यादा पैसे से भी हम लोग खा लेते हैं, है ना?
अच्छा चीज़ चाहिए लोगों को। और आप अगर अच्छा चीज़ कस्टमर को दोगे तो कस्टमर वैसे ही आपके पास ऑर्डर देगा, आपको इसके लिए कुछ ऐड भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको प्योर चीज़ देना चाहिए ताकि कस्टमर जब भी पैसा दे हम लोगों को, उनको वो चीज़ लेने के बाद ऐसा ना लगे कि ये वेस्ट हो गया मेरा पैसा, ऐसा ना लगे। कस्टमर खुद आपके पास आए, ठीक है ना। ये क्वालिटी हम लोगों को मेंटेन करना होगा, नहीं तो वो लोग तो बेकरी से भी, नॉर्मल बेकरी से भी वो लोग केक ले सकते थे। आपके पास क्यों आया? ताकि आप लोग कस्टमाइज़ कर दो, जिसमें क्वालिटी भी हो, लुक भी हो, फ्रेश हो, इसीलिए वो लोग होम बेकर्स के पास आते हैं। तो बिज़नेस ग्रो कैसे करेंगे? कस्टमर को पूछेंगे क्या रिक्वायरमेंट है, उनको क्या चाहिए, कैसा चाहिए, ठीक है। फिर हम लोग क्वालिटी भी मेंटेन करेंगे, लुक भी अच्छा होना चाहिए, क्वालिटी भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्रम कोटिंग कर लिया है, आइसिंग भी कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इस केक को फ्रीज़र में रखूँगी पाँच से छः घंटा। उसके बाद मैं इसको निकाल के आ, इसको कट करूँगी। देखिए जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे ही बीच से नहीं कट करना है, इसको साइड से थोड़ा सा कट करना है, ताकि जब हम लोग इस बोर्ड से दूसरे बोर्ड में कन्वर्ट करें इसको, तो ये अच्छे से स्ट्रांगली स्टैंड हो और स्टेबल रहे, ठीक है। ऐसे इक्वली कट करना है, कहीं पे कम कहीं पे ज़्यादा, ऐसा नहीं। और यहाँ पे देखिए मेरा जो केक का लेयर जितना है क्रीम भी उतना ही है, क्रीम ज़्यादा लेयर छोट पतला ऐसा नहीं है, इक्वल है देखिए। तो अभी मैं पैलेट नाइफ से इसको डिटैच करूँगी, ठीक है, लूज़ कर दूँगी ताकि ये अच्छे से इससे लिफ्ट हो जाए, ठीक है। हम लोग जब शिफ्ट करेंगे इसको दूसरे बोर्ड में, ये अच्छे से लिफ्ट हो जाए, ठीक है। अभी देखिए इसको सपोर्ट देना पड़ेगा ऐसे, और फिर एक जिस बोर्ड में हम लोग शिफ्ट करेंगे वो बोर्ड वहाँ पे रख के, हाँ ऐसे लिफ्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे वीडियो में मैंने दिखाया वैसे ही आप लोगों को शांति से करना है और हड़बड़ी नहीं करना है, एकदम पोलाइटली इसको शिफ्ट करना है, ठीक है। और मेरा थोड़ा साइड हो गया था ज़्यादा, तो मैं अभी इसको बीच में लाऊंगी। बस हो गया। देखिए कितना इजी है, कोई जादू मंत्र अंतर शंतर कुछ नहीं है, एकदम नॉर्मली पोलाइटली एकदम लिफ्ट करके इसको शिफ्ट करना है दूसरे बोर्ड पे, ठीक है। और अभी मैं पीछे का जो लेयर दिख रहा है उसमें मैं क्रीम लगा लूँगी। ये केक देखने में जितना टफ लगता है ना, ये उससे भी ज़्यादा इजी है। देखने में जितना इसको लग रहा है कि बाप रे इसको कैसे शिफ्ट करूँगी मैं दूसरे बोर्ड में, इसको कैसे मैं इसको स्टैंड रखूँगी, कुछ नहीं है। देखिए मैंने बीच में डावल भी नहीं लगाया, कोई भी स्टिक वगैरह कुछ भी नहीं डाला। नॉर्मली ये केक एकदम स्टेबल है। ये केक लेके मैंने कितना सारा वीडियो बनाया, फोटोग्राफ खींचा, फिर भी ये एकदम अभी जैसा दिख रहा है स्टेबल वैसा ही था जब, और वो लोग भी जब फ़ोटो भी भेजा मेरे को तब भी स्टेबल था पूरा।
तो ये टेंशन वाली बात ही नहीं है, उतना टफ नहीं है ये वाला केक बनाने में। आप लोग ट्राई नहीं किया तो आप लोग भी ट्राई करो। और यहाँ पे मैंने पीछे का जो स्पेस था उसमें मैंने क्रीम लगा दिया है। और अभी इसको बोर्ड इसका साफ़ करके क्लीन करके अभी हम लोग इसमें जो भी फ्लावर वगैरह है वो लगाएँगे। तो इसमें मुझे सनफ्लावर लगाना था, येलो में सनफ्लावर ही अच्छा लगता है तो सनफ्लावर मैं लगाऊँगी। और ये जो है ये बनी टेल है, इसका नाम है बनी टेल। शॉप में जाके बोलने से बनी टेल वो लोग दे देंगे। और ये है वायर जिससे हम लोग इसको सिक्योर करेंगे, ठीक है। जैसे कि बाल में लगाते हैं ना बॉबी पिन, शायद बॉबी पिन ही बोलता है उसको, पता नहीं है मुझे एग्जैक्ट, आप लोगों को पता है तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा। बॉबी पिन से जैसे हम लोग बाल को सिक्योर करते हैं उस वैसे ही हम लोग इस चीज़ को सिक्योर करें करेंगे इसके साथ, ठीक है। तो जैसे मैं वीडियो में दिखाया वैसे ही करना है, ठीक है। तो ये जो ये सब जो डेकोरेशन का सामान है ये सब नॉन एडिबल है, ये लोग ये सब हम लोग खा नहीं सकते हैं, ये सिर्फ डेकोरेशन के लिए हम लोग लगाएँगे, ठीक है, ताकि हमारा केक सुंदर दिखे इसके लिए। और यहाँ पे जितने भी सामान मैं यूज़ करूँगी ये सब नॉन एडिबल रहेगा, कुछ भी खा नहीं सकता है इसमें, सिर्फ वो पर्ल खा सकता है, ठीक है। जब भी ये केक कट करेंगे तब ये सब निकाल के खाएँगे सब कोई, ठीक है। तो ये केक का डिज़ाइन अभी देखिए मेरा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। और जो भी फ्लावर्स है अभी मैं यहाँ पे लगाऊँगी उसको, ठीक है। और यहाँ पे एक हैप्पी anniversary का टैग भी मैं बीच में लगाऊँगी। ये केक का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा और केक का डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोगों का कोई भी फ्रेंड अगर केक बनाता है तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों को थोड़ा सा हेल्प मिले, जितना भी टिप्स मैंने इसमें दिया है। और एक बात, शेयरिंग इज़ केयरिंग, तो शेयर करना बनता है ना। और ऐसा ही नया नया केक का डिज़ाइन और वीडियो देखने के लिए चैनल को क्या करना पड़ेगा, सब्सक्राइब, तो वो भी आप कर दीजिएगा, ठीक है। और अभी यहाँ पे मेरा केक यहाँ पे रेडी है। यहाँ पे मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ गोल्डन पर्ल से। हाँ, ये पर्ल एडिबल है, इसको आप लोग खा सकते हो। और ऊपर में मैंने एक बटरफ्लाई भी लगा दिया है, गोल्डन बटरफ्लाई, क्योंकि ऊपर थोड़ा सा खाली दिख रहा था तो गोल्डन बटरफ्लाई भी लगा दिया है। ये भी नॉन एडिबल है, इसको खा नहीं सकते आप लोग, ठीक है। और मेरा केक रेडी है, टाटा। तो कैसा लगा डिज़ाइन कमेंट में बताइएगा। तो मैं फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.